रवि और रिधि जंगल में रहते थे। एक शाम को भारी बारिश होने लगी। बारिश की तेज आवाज से थोड़ा डरते हुए रवि और रिधि झोपड़ी के अंदर बैठ गए। कुछ देर बाद बारिश थमने लगी। पेड़ों से पानी की बूंदें टपक टपक रही थी और जंगल की खुशबू हवा में फैल रही थी। अचानक रिधि ने झोपड़ी के बाहर एक चमकती हुई झूला देखा। वह दौड़कर बाहर गई और रवि को भी ले आई। वह झूला किसी जादू से बना हुआ लग रहा था। उसके रंगीन रस्से पेड़ की ऊंची शाख ब्रांच से बंधे हुए थे और सीट चमकीले फूलों से सजी हुई थी। रवि को थोड़ा डर लग रहा था, लेकिन रिधि बहुत उत्साहित थी। उसने रवि का हाथ पकड़ा और दोनों झूले पर बैठ गए। जैसे ही उन्होंने झूले को हिलाना शुरू किया, जादू हो गया। झूला हवा में ऊंचा उठने लगा। वे पेड़ों के ऊपर से गुजर रहे थे, मानो जंगल को उड़ान भर रहे हों। नीचे उन्होंने बारिश से धुले हुए पत्तों और नाचती हुई तितलियों को देखा। जंगल की आवाजें भी उन्हें ऊपर से बहुत मीठी लग रही थीं। कुछ देर तक झूले का मजा लेने के बाद वे धीरे धीरे नीचे आए। जादुई झूला पेड़ की टहनी पर रुक गया। रवि और रिधि झूले से उतर आए। उनकी आंखों में खुशी चमक रही थी। उन्होंने इस जादुई झूले का मजा कभी नहीं भुलाया।